ओम स्यांती हम प्यार के सागर की संतान है तो नेचुरल रूप से हम प्यार से भरपुर हैं हमें किसी से प्यार मांगने की जवरत नहीं हम प्यासी नजरों से चारों नहीं निहारेंगे कि कोई हमें प्यार करे बल्कि हम तो प्यार के दाता हैं क्योंकि हमारा बाबा प्यार का सागर है तो आईए हम अपने व्यभार में प्यार को बहुत बढ़ाएं अभीमान को छोड़ दें कटूता को छोड़ दें सदा ही स्ट्रिक रहने की भावना को छोड़ दें जो सदा ही स्ट्रिक रहते हैं वो प्रेम स्वरुप को भूल जाते हैं, वो दूसरों को सदा ही टाइट रखते हैं, इसलिए उनके समीप कोई भी आना नहीं चाहता, भले ही हमारे सिद्धान्त बहुत सुन्दर हैं, लेकिन सिद्धान्तों की पालना प्रेम की सक्ती के द्वारा ही कराई जा सकती है, इस ट् क्योंकि जब तक मनुस्वई च्छा से धारनाओं को ना अपनाए, तब तक वो धारनाओं उसके अंदर जाएंगी भी नहीं, मालो सवेरे उठना बहुत स्ट्रिक्ता से कोई करता और कराता है, तो उठने वालों को उसका आनद नहीं आएगा, लेकिन परमातम प्यार में तेरे हम उठें, स्वेच्छा से उठें, महनलक्स को प्राप्त करने के लिए उठें, तो सहज ही इसवरी रसों की अनभुती होगी, हम अपने प्यार में दूसरों को आगे बढ़ाएं, ये प्यार बहुत बड़ी शक्ती है, जैसे और शक्तियां हमारे पास हैं, वैसे ही प हम सिर्फ सक्तियां हैं, हमें प्यार की द्रस्ती देकर दूसरों के विकार नस्त करने हैं, हमें प्रेम के बोल बोल कर दूसरों के दुख हरने हैं, हमारी भावनाओं में भी प्रेम हो, हमारे व्यवार में भी प्रेम छड़कता हो, ताकि सभी लोग ये सच्चे लिल से कह सकें कि ये तो प्यार के सागर की संतान है लेकिन ये प्यार असली प्यार तब बनता है जब ये प्यार आत्मिक प्रेम हो जाए अगर हम दूसरों को आत्मिक दरस्ती से देखेंगे तो दूसरों को हमारे प्रेम के वाइबरेशन्स जाएंगे अगर हम स्वयम देह से नियारे रहेंगे तो संसार की सभी आत्माओं का प्यार हमें प्राप्त होगा यहां तक की स्वयम भगवान भी हमें बहुत प्यार करेगा तो हम अपने चित से करवाहट को निकाल दें नफरत को निकाल दें घरना इर सादवेश को निकाल दें अवगुनी दरस्ती को समात कर दें क्योंकि यही सब चीजे हमारे प्रेम स्वरूप को नस्ट करती हैं जिस व्यक्ति के बारे में हमने पहले ही कोई अवगुन अपने चित पर रख लिया हो तो हमारे बोल उसी अनुसार निकलते हैं जिसके लिए हमारे मन में इर साह हो तो हमारे बोल भी उस अनुसार निकलते हैं इसलिए अपने मन में, सभी के लिए निर्मलसने पैदा करें, हम याद रखें संभोल स्वरोप में, सभी आत्में बहुत गुनों से संभन हैं, और दूसरी बात याद रखें, ये सब हमारे हैं जिन से हम इप्सा करते हैं जिन से हम नफरत करते हैं जिने हम गिराना चाहते हैं वो तो सब हमारे हैं अपनों से कैसा जवार किया जाता है इस पर जराएक नज़र डालें तो आईए हम प्रेम सुरू बन कर प्यार के सागर को परतक्स करें और आज सारा दिन ये याद रखेंगे मैं प्रेम से भरपूर बहती गंगा हूँ मेरे सामने जो भी आएगा वो इस वर ये प्यार को अनुभव करेगा मुझसे सभी प्यार की सोगात लेकर जाएंगे मीथी द्रस्टी लेकर जाएंगे दो मधुर वचन सुन कर जाएंगे इस वर ये वर्धान लेकर जाएंगे और बार बार अभ्यास करेंगे मैं आत्मा इस दे को छोड़ कर चलती हूँ परमधाम में प्यार के सागर को टच करती हूँ कुछ देर उसके पास बैठ जाती हूँ उससे प्यार के वाइब्रेशन्स भरकर नीचे आती हूँ इस देहे में फिर मैं आत्मा उपर वापिस जाती हूँ बाबा प्यार का सागर है इस संकल्प से उसके साथ बैठ जाती हूँ हमें प्यार के वाइब्रेशन्स भरते जाएंगे फिर मैं आत्मान नीचे आती हूँ अपनी देहे में ये अभ्यास सारा दिन करेंगे ओम स्याती